तोड़ो बच्चों, कैसे हैं आप सार? तोड़ोगी विल डूँँग नूँओ, आजम कुछ नया करेंगी फर्स्ट अपॉल, मैंचिन देड यहार वर्स्ट देड टोड़ेगी पिटास, देड क्या है? तोड़ोगी वर्स्ट देड बच्चों जाती है 2, 3, 23, then dot, then 2, then 21 तोड़ोगी वर्स्ट दो डुटवोगी पॉल, खोट दोड़ोगी ना तोड़ोगी वर्स्ट नया करेंगी विल दोड़ोगी आजमा प्को क्या करवायगी विल ता? A to Z बट इसमें बीटे है difference है कि आज मैं capital और small दोनों letters एक साथ लिखना आपको सिखाएंगे First of all we will write capital letter A to Z सबसे पहले हम क्या लिखेंगे बीटा capital letter A to Z और capital letters कौन सी line में आते हैं बीटा top three lines में कौन सी lines में उपर वाली तीन line हों में let's start speak with me also पच्चे A A Diva Seeker Dider E F पहले राप बीटा पौन से letters लिखना है एक capital letters then F F F में क्या होता है मीटा top वाली sleeping line बढ़ी होती है और second number वाली small होती है then G G H अभी पादसे बंटरी आइज बंटरी tyre देसे कहोँआ रह होती है आछे करे जीज़ सर्टोcastsh P, Q, R, S, T, U, R, V, W, O, X, S, Y, R, छोप, and then Z, Z, पेजिस आपने बच्चों को सबसे पहले कहने हैं कि वो capital letter A to J लेखे और बच्चे को यह चीज़ आपने समझानी है कि capital letter A to J, top three lines में आता है, top three lines में उप ने आपको बताया था flight letters, flight letters means जो उड़ते हुए होते हैं और जो ऊपरवाली lines में होते हैं, now we will write small letter A to J, अबग small letter A to J लिखेंगी, सबसे बहुत क्या लिखेंगी, small a, a, r, small a कौंजी लाइन में आता है, between two black लिखेंगी, इसी इस ग्रास हटर, and then b, b, then c, d, e, f, f, f किकनी लिखेंगी लिखेंगी, four lines में, पूरे अलपाबेट्स में, सिर्फ F ही एक लिखेंगी, जो four lines में आता है, then g, एच्छ, i, e, j, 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 k, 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 k आपको समझा गया होगा कि मैं ने ये कैसे राइट डाउन गिया है पहले आपने capital letter A to Z राइट डाउन करने है top three lines में then आप small letter A to Z राइट डाउन करेंगे उसके साथ में ही रोज जिस लाइन में आएंगे उसके according flight letters, grass letter and root letters बच्चों को ये समझाने का बहुत ही easy way है इस तरह राइट डाउन करने से बच्चों को capital और small letters में comparison करना आ जाएगा Today is your homework Bye बेटा